हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे garbage collection time in our TanStack Query version 5। जी हाँ गाइस, तो बताना चाहूँगा आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, मैं आपको बताता क्यों, ठीक है। तो सबसे पहले अब हम ये समझते हैं कि ये Garbage Collection Time क्या होता है, ठीक है। तो ऑलरेडी सारा मैंने यहाँ पे रखा हुआ, आप चाहो तो आप खुद इसको पॉज करके रीड कर सकते हो, बट मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले गार्बेज कलेक्शन, ये वर्ड सुनते ही आपको बहुत वेर्ड लग रहा होगा, but in reality version 4, till version 4 हम इसी टर्म को बोलते थे कैश टाइम। आप में से बहुतों ने कैश या सेशन के बारे में सुना होगा, कैश एंड then session का बहुत डिफरेंस माना you know पूछा जाता है। But in React Query version 5 ये जो कैश टाइम वाला जो ऑप्शन होता था हमारे पास React Query में, अब वो रीनेम हो गया है टू GC Time, ठीक है। कैश टाइम जो वर्जन 4 तक अगर आपने कभी पढ़ा है, सुना, जो भी हो, बट अब हम उसको बोलते हैं GC Time, जिसका फुल फॉर्म है आपका garbage collection time. Garbage collection को आप इस तरीके से समझ लीजिए कि लाइक, uh, आपके घर में you know, but जो सिटी लाइफ में रहते वहाँ पे वी डोंट हैव कोई तो ये कचरा फेंकने का कोई तो जगह होता नहीं है। तो क्या होता है क्या, लाइक एक गार्बेज कलेक्ट करने वाली एक टेम्पो, ट्रक या जो भी वो लोग आते हैं, तो हम वहाँ पे अपना जो कचरा है उनको हम दे देते हैं, राइट। एंड हम कचरा देते, इसका मतलब ये कि हम वो डेटा या वो चीज़ें उनको देते जिसकी अब हमें कोई नीड नहीं है, या जो ख़राब हो चुकी है या जो सड़ चुका है, जो भी हो, ठीक है। तो कुछ आप इस तरीके से समझ लीजिए। तो अब हमारे इस एप्लीकेशन में, रिएक्ट के एप्लीकेशन में ऐसा कौन सा डेटा है जिसकी अब हमें कोई नीड नहीं है, तो बस वही डेटा अब आप समझ लीजिए कि आपका कहलाएगा गार्बेज कलेक्शन, जिसकी कोई नीड नहीं, अब उसको कचड़े में फेंक दो, सिंपल, ठीक है। सो अब मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। जब आप React Query यूज़ करते हो to get the data from the API और फ्रॉम the server, क्या होता है ना, वो जो डेटा है वो कैश में जाके स्टोर हो जाता है। एंड जब वो कैश में स्टोर हो जाता है तब क्या होता है कि अगेन अगर आप सेम डेटा को रिक्वेस्ट करते हो तब React Query इतना एडवांस है कि वो सबसे पहले कैश में जाके चेक करता है, and if that data is present तो वो डेटा हमें दिखा देता है, इंस्टेड ऑफ अगेन फेच करना उस सर्वर को। बोलता भाई जब डेटा ऑलरेडी है तो क्यों फेच करना, बात तो सही है, राइट। एंड साथ ही साथ एक और चीज़ ये है आ, कि the cache updates automatically if the data changes, so you will always get the latest information. इसका मतलब ये नहीं कि बैकग्राउंड में डेटा चेंज हो गया बट आपको वो जो कैश का डेटा वही मिल रहा है, ऐसा नहीं है। मैं आपको बताता हूँ क्या है इसका मतलब। I know यहाँ पे थोड़ा सा एक सस्पेंस है। नाउ यूज केस मैं आपको बताता हूँ। इमेजिन आपका एक वेबसाइट है, ठीक है। इमेजिन लेट्स से um, मेरा एक वेबसाइट है, जैसे हमने कंपनी स्टार्ट की है कोडिफाई डॉट कॉम, एंड मैं बहुत जल्द मंथ स्टैक स्टैक के ऊपर मैं लाइक ऑनलाइन क्लासेस का सोच रहा हूँ। If you want let me know in the comment section, we want MERN stack online classes और else like JavaScript online classes और एल्स रिएक्ट ऑनलाइन क्लासेस, बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। फिलहाल तो अब हमारा से पाइथन चालू है बट वो मैं शुरू करने ही सोच रहा हूँ। सो गाइस ये हमारा कॉन्टैक्टर्स का पेज है, and if you have any query या कुछ भी अगर आप हमसे पूछना चाहते हो तब आप मुझे यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, मैं ही उसको रीड करता हूँ, ठीक है। तो कोई टेंशन नहीं है। तो अब आप ये एक चीज़ ये इमेजिन कीजिए, लेट्स से कि अब मैंने ना अपने एडमिन पैनल, ठीक है, मेरा एडमिन पैनल है इसका, जहाँ पे जो भी कॉन्टैक्ट करता है मुझे उनका मैसेज आ जाता है मेरे डैशबोर्ड पे, एक दो तीन इस तरीके से, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल लेट्स से ये समझ लो कि मैसेज है, ये आपका एक मैसेज समझ लो, पहला दूसरा तीसरा, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देखिए क्या होगा, मैं होम पे जाता हूँ, मैं वापस इसी जगह पे वापस आ जाता हूँ। तो यहाँ पे हो ये रहा है कि वही सेम तीन डेटा मुझे मिल रहा है, वही सेम तीन कॉन्टैक्ट जिन जिन्होंने मुझे शेयर किया था वो मुझे मिल रहा है। अब इस केस में पता है क्या करता है React Query? React Query server से डायरेक्ट डेटा फेच करने से पहले वो चेक करता है क्या ये जो डेटा है ऑलरेडी हमारे कैश पे रखा गया है या नहीं, लोकल कैश पे, राइट। एंड अगर वो वहाँ पे मिलता है तो गाइस ये ना पेज को लोड करके वापस रिक्वेस्ट नहीं करता, कैश का डेटा मुझे यहाँ पे दिखा देता है। इससे क्या होगा मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना, एडवांटेज मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। जब मैं फेच होल्ड पे जाऊंगा, बेसिकली ओल्ड तरीका, तो थोड़ी देर के लिए मुझे लोडिंग स्टेट आता है, फिर मुझे मेरा डेटा आता है। एंड जब मैं फेच React Query पे जाता हूँ तो लाइक कोई लोडिंग स्टेट मुझे नहीं आ रहा, डायरेक्ट मेरा डेटा जो मुझे मिल रहा है ना वो मुझे कैश से मुझे मिल रहा है। बट जब मैं फेच ओल्ड पे जाता हूँ, जो पुराना तरीका, वहाँ पे क्या होता है, हर बार जब भी मैं इस पर क्लिक करूँगा डेटा सर्वर में जाके रिक्वेस्ट करेगा, सर्वर का जब रेस्पॉन्स आएगा तो वो डेटा मुझे यहाँ मिलेगा। एंड जब तक वो रेस्पॉन्स मुझे मिल नहीं जाता वो लोडिंग स्टेट वहाँ पे रहता है। लेकिन React Query एडवांस है भाई, एक बार आपने फेच कर लिया भाई वही सेम पीस ऑफ डेटा, तो क्यों मैं सर्वर को तंग करूँ, कैश पे मैंने स्टोर कर दिया है, कोई टेंशन नहीं, रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट की नीड नहीं है, कैश का डेटा दिखा देगा। अब यहाँ पे वही बोला है, यहाँ पे वही बोला है कि कैश का डेटा तो आपको वो दिखा देगा, राइट, लेकिन लेट्स इमेजिन उसी बीच उसी बीच किसी और ने यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म का जो डेटा है वो फिल करके मुझे भेज दिया। अब यहाँ पे क्या होता है टेन स्टैक में एक चीज़ नोटिस करना आप, एंड that is कि by default inactive queries are garbage collected after five minutes. इसका मतलब कि यहाँ पे एक डिफ़ॉल्ट टाइम दी गई है, एक डिफ़ॉल्ट टाइम दिया गया है हमारे कैसे को, मतलब ये कि पाँच मिनट तक हमारा जो डेटा है वो कैश पे एकदम जीवित ही रहता है, वहाँ पे वो पड़ा रहता है। तो पाँच मिनट तक जब भी हम रिक्वेस्ट करेंगे कैश का डेटा हमें मिल जाएगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उस पाँच मिनट के अंदर अगर किसी और ने कॉन्टैक्ट फॉर्म को फिल कर दिया तो क्या मुझे वो दिखेगा या नहीं। क्यों? क्योंकि लेट्स इमेजिन ये मेरा होम, मैंने किया इस पर request, this is it. So the moment मैंने इसको किया रिक्वेस्ट, अब मेरा ये जो डेटा है जो मुझे सर्वर से मिला वो जाके स्टोर हो गया मेरे लोकल कैश पे। अब पाँच मिनट तक मैं कुछ भी कर सकता हूँ, पाँच मिनट तक जब भी मैं इसको कॉल करूँगा मेरा डेटा ऑलवेज जो कैश पे पड़ा हुआ था वो मुझे यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। लेकिन लेट्स इमेजिन ठीक आफ्टर वन मिनट किसी बंदे ने कॉन्टैक्ट फॉर्म को फिल कर दिया, अब कॉन्टैक्ट फॉर्म को फिल तो कर दिया, लेकिन मेरा ये जो डेटा है, मैं जब भी इस पर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ये सर्वर का डेटा नहीं, मुझे मेरे लोकल कैश का डेटा दे रहा है। तो क्या मुझे जिस बंदे ने आफ्टर वन मिनट अपना कॉन्टैक्ट फॉर्म फिल किया था उसका डेटा मिलेगा कि नहीं? तो गाइस इसका सिंपल आंसर है यस, आपको डेटा मिलेगा। मैं आपको बताता हूँ क्यों। इंस्पेक्ट एंड आई होप अब आपका डाउट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। कैश का बस काम है डेटा को स्टोर करके रखना एंड लोडिंग वोडिंग मत करो, वो डेटा दिखा दो। बट अब ध्यान से देखना, मैं नेटवर्क पे जा रहा हूँ, मैं जाता हूँ होम पे, कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ पे कुछ नहीं हुआ है। लेकिन द मोमेंट मैं फेच रिक्वेस्ट बेसिकली इस पर क्लिक करूँगा, ठीक है, देखो let's imagine for the very first time, पहली बार इसने रिक्वेस्ट की सर्वर को एंड डेटा अब मुझे मिला, अब ये यहाँ पे स्टोर हो गया। मैं वापस होम पे जाऊँगा एंड मैं वापस फेच रिक्वेस्ट पे जब आऊँगा, देखना कोई लोडिंग वोडिंग नहीं होने वाला है, मेरे लोकल कैश पे वो डेटा ऑलरेडी स्टोर हो चुका है। मैं क्लिक करूँगा, मुझे डेटा आ गया। बट एक चीज़ आपने नोटिस की एंड that is कि ये जो रिक्वेस्ट है ये वापस से हिट हुआ, मतलब सर्वर को रिक्वेस्ट जा रहा है, सर्वर को रिक्वेस्ट जा रहा है। मैं फिर से, हाँ फिर से, फिर से होम, फिर से फेच आर क्यू, देखो लोडिंग कुछ होता ही नहीं है, लेकिन रिक्वेस्ट वो अभी भी कर रहा है। तो ये रिक्वेस्ट करना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि भले ही डेटा आपके लोकल कैश पे पड़ा है पाँच मिनट के लिए एंड वहीं का ही डेटा आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, लेकिन द मोमेंट उस पाँच मिनट के अंदर भी अगर एपीआई के डेटा में कुछ चेंज हो जाता है या किसी ने मेरा कॉन्टैक्ट फॉर्म फिल कर दिया, तो वो डेटा you know अगर आप रिक्वेस्ट करते हो तो कैश का डेटा मिलता है। बट एक सेकेंड देखना, यहाँ पे थोड़ी देर के लिए देखना, पेंडिंग है ये, ये देखो, देखा आपने, जब तक वो पेंडिंग है तब तक instead of showing that loading text वाला इफेक्ट कैश का डेटा मुझे दिखाई देगा। द मोमेंट ये 200 सक्सेसफुल हो गया एंड अगर वहां पे कोई नया कॉन्टैक्ट फॉर्म किसी ने फिल कर दिया होगा तो वो यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। This is the beauty of your cache कि अब फालतू का लोड मत दो, ठीक है, जो डेटा है वो दिखा दो एंड अगर कुछ अपडेट हो गया तो वो भी दिखा दो। तो ऑलवेज किसी को ये फील ही नहीं होगा कि डेटा मतलब लोडिंग एंड ऑल, ये ऑलवेज कांस्टेंट आपको दिखता रहेगा। सो आई होप गाइस आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा एंड आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। एंड यहाँ पे PPT में मैं आपसे क्या कहना चाह रहा था, देखो ना यहाँ पे वही लिखा है, the cache updates automatically if the data changes, so you always get the latest information. Cache का डेटा ऑलवेज दिखेगा लेकिन रिक्वेस्ट हो रहा है एंड अगर कुछ चेंज हुआ तो वो वहाँ पे अपडेट हो जाएगा, ठीक है। एंड ये यूज केस मैंने आपको बता दी with the help of contact form, right. And default value by default interview वाले आपसे पूछ सकते हैं क्या है डिफॉल्ट वैल्यू आपके Garbage Collection Time का, then you said you have to say like it's five minutes, ठीक है। एंड uh, इसको अगर आपको कम ज़्यादा करना हो देन गाइस आप कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको करके बताता हूँ, ठीक है, यहाँ पे आइए, we have fetch R Q. So, uh, पहले तो ये कैश टाइम हुआ करता था, बट नाउ इसके नीचे आना है, it's your GC Time and time in millisecond में देना है, ठीक है। लेट्स से मैं, uh, 1000 मिली सेकेंड दे देता हूँ। तो गाइस आपने सिंपली इस तरीके से GC Time जो आप इसको इसके साथ खेल सकते हो, बट फिलहाल मैं इसको एज इट इज़ रख रहा हूँ। एंड एक काम आप ये कर सकते हो कि कैश यहाँ पे ऑप्शन आता है हमारे पास, देखो अगर आप ध्यान से देखोगे, so empty cache and hard reload. तो बेसिकली आप ये जो, आ, स्पिनर दिखता है, राइट क्लिक करोगे, इस पर आप क्लिक कर दो, है ना। तब अब अगर मैं, आ, एक सेकेंड यार, ये थ्री जी पे चालू है, ये नो थ्रॉटलिंग कर देता हूँ, ठीक है। मैं होम पे आ रहा हूँ एंड, आ, अब जाके इसको मैं वापस एम्प्टी कैश कर दे रहा हूँ एंड मैं वापस अब यहाँ पे थ्री जी पे जाता हूँ, ठीक है। तो अभी तो कैश है ही नहीं, है ना। अब मैं फर्स्ट टाइम अगर मैं क्लिक करूँगा ना, तब मुझे लोडिंग स्टेज आएगा, देखो लोडिंग है एंड देन जाके मुझे मेरा डेटा आता है। एंड एक बार ये हुआ तो अब वो कैश पे चला गया। अब चाहो मैं जितना कुछ कर लूँ डेटा मुझे बाय डिफॉल्ट मिलेगा, हालांकि ये पेंडिंग है यहाँ पे, उसके बाद जाके डेटा हमें मिल रहा होता है, ठीक है। सो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको कैश का पता चल गया, कैश से कैश जो भी आपको बोलना है बोलिए, ठीक है। तो इसका कॉन्सेप्ट को समझना बहुत ज़रूरी था, ये GC Time एग्जैक्टली है क्या चीज़ एंड इसके होने से क्या हो रहा है प्रॉफिट या फ़ायदा, मैंने आपको बताया आज इस वीडियो में विथ एग्जाम्पल। अब कल के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि, अ, आपके माइंड में एक चीज़ तो ये कंफर्म आ रही होगी एंड डैट इज़ कि ठीक है मैं होम पे जाता हूँ, मैं फैच रिक्वेस्ट पे आ रहा हूँ एंड मुझे ये मालूम है कि मेरा ये जो डेटा है भाई ये दिन में मुश्किल से 2 या 3 बार ही अपडेट होता है, 2 या 3 लोग ही खाली कॉन्टैक्ट फॉर्म फिल करते हैं। तो मैं क्यों हर बार जब भी मैं इस पर्टिकुलर पेज पे आता हूँ ये रिक्वेस्ट क्यों कर रहे हो आप सर्वर को? डेटा तो आप मुझे कैश का ही दिखा रहे हो, तो लेकिन फिर आप सर्वर को रिक्वेस्ट क्यों कर रहे हो? ये भी मत करो ना, क्यों डिस्टर्ब करना उन्हें, है ना। तो ये अगर आप चाहते हो तो वो मैं आपको कल के वीडियो में बताऊंगा एंड कल के वीडियो में आपको पता चलेगा कि इसको हम कैसे कम कर सकते हैं with the help of stale time, ठीक है। तो गाइस कल का वीडियो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हालांकि अब सारे वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि रोज़ एक नए नए चीज़ें आपको सीखने मिलने वाला है। तो गाइस आपको कैसा लग रहा है ये 10 stack query, let me know in the comment section. And, uh, React का हमारा कंप्लीट Playlist को चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ चेकआउट कर लीजिएगा एंड Source Code बिल्कुल फ्री है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, पसंद अगर नहीं आ रहा तो डिसलाइक कीजिए, बट कुछ ना कुछ जरूर कीजिएगा। कमेंट करके बताइए आपको कैसा लग रहा है, है ना। कुछ डाउट है मन में तो वो आप पूछ सकते हो। And now our next target is 7 lakh subscriber and we are very close to 7 lakh subscriber. So guys अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर भी कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.